हेलो एंड विलकॉम एबरीबन दिस इसन इंसिचूट मैंने में सेफ उल्ला हम लोग एलेक्ट्र स्टैटिक्स का आज लेक्ट्र नमर फाइब पढ़ेंगे इसे पहले लेक्ट्र फॉर पर्ण बन तक कंप्लीट किया था हम लोगों ने और इसमें कुलम्स जो वेक्ट्र फॉ तो इसे पहले आपको जागर के चार पांच जो लेक्ट्र से उसको अप कंप्लीट कीजिए और इसके बाद यह सारा कंसेफ्ट आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा क्योंकि सारा का सारा कंसेफ्ट अभी चार्ज कर चल रहा है यह जानना बहुत जरूरी है और इंप एक बाद बुड़ी तरीके सा अच्छी तरीके से समझ में आ जाए इसमें हम एक्जम्पल से भी देखेंगे अच्छी तरीके से कोशन बेहतरीन कोशन को भी करने की प्रैक्टिस करेंगे एक्यूबिरियम औफ चार्ज के बेस पर आए लिए दिए एकिबिलियम कोई अगर जिरो हो जाए तो वो बाड़ी एक्यूबिलिरियुम में हो जाए गाएयंगा वो बाड़ी। आई अब चारजे को करना है यह निकिा कि इसमान ल़िजए्ग दो चार्ज रखा हुआ गार्ट रखा हुआ एक ही दो यह चारज है इसा फिक्स्ट है जब यह दोनों दोनों चार्ज फिक्स्ट है तो सवाल इसमें यह बनता है कोश्चन कि वेर शुड़ कि वी प्लेस कि एठ थर्ड चार्ज तिसरे चार्ज को हम कहां पर रखेंगे कि कि सो दाइट नेट फॉर्स जो होना चाहिए और थर्ड चार्ज थर्ड चार्ज के उपर जो नेट फॉर्स होगा यह थर्ड चार्ज के उपर वो क्या होना चाहिए जीरो होना चाहिए जीरो नेट फॉर्स क्या होना चाहिए जीरो होना चाहिए मलब वो एक्यूबिलेरियम में चला जाएगा तो अब देखिए यहां पर यह जो चीज हमने लिया इसको समझने के लिए आप उतारते चलेंगे नोट्स को ताकि आप बेटर तरीके से समझ सकें अगर हम यह दो चार्जेस को यहां पर रखते हैं जैसे यह दो चार्जेस है पलस क्यूब पलस क्यूब दोनों का नेचर सेम है पॉजिटिव है अगर इस यहां पर हमने एक थर्ड चार्ज को रखा थर्ड चार्ज को रखा क्लियर यह बात थर्ड चार्ज को हमने रखा माली जीए हमने पलस क्यूब रखा थार्ट चार्ज तो पलस क्यों अगर हम रखेंगे थार्ट चार्ज को तो ये पलस और ये पलस दोनों एक दुसरे को क्या करेगा रिपेल करेगा, तो इसके जरीए जो इस पर फोर्स लगेगा, वो इधर जाएगा समझ में आ रहा है, इसके जरीए यह भी परसु फ्र्स CC जरीजी जो फोर्सट लगेगा वह किधर जाएका इधर जाएगा यह व्यक्तिय可 तो व्यक्र migrant यह दोनों का रिजलिटेंट निकलेगा ना कुछ कुछ ना कुछ रिजल्टन निकलेगा मतलब नेट फोर्स जिरो नहीं होगा अगर हम माइनस भी लेते चार्ज चार्ज अगर निगेटिव लेते तो अटरैक्शन करता है इधर होता इधर होता तो रिजल्टन निकलता तो इससे बात यह पता चला कि दो पॉजिटीव या नीचे रखें या इधर रखें या इधर रखें या इधर रखें या इधर रखें कहीं पर भी रखेंगे आप तो नेट फोर्स जीरो नहीं होगा अब नेट फोर्स को कहां पर रखेंगे चार्ज का जो लाइन जोईनिंगे दोनों चार्ज इस लाइन पर जोईन हो रह जिए इसको दुसरा माले जी इसको तिसरा मान सकते हैं कोई problem नहीं समझने वाली बात इसे अब देखिए अगर चार्ज को हम ने यहां पर रखा पहले reason में अगर हम ने थर्ड चार्ज को रखा थर्ड चार्ज पॉजिटिव क्यू है इसको हम ने रखा अब क्या है इस पे और इस पर फोर्स लगेगा इसके जरीए जो इस पर फोर्स लगेगा हमाली जी इसको फिर्स चार्ज मान लेते और इसको सेकंड चार्ज मान लेते हैं फिर्स चार्ज के जरीए जो इस पर फोर्स लगेगा वो इधर लगेगा क्यों क्योंकि positive positive क्या होता है repulsion होता है तो रिपल करेगा इसको उदर धाके लिने कोशिश करेगा यह F1 होगा अब यह भी positive और यह भी positive तो F2 के जरीए जो force लगेगा इस body पर जो लग रहा force F2 के जरीए तो इसको F1 force माल लिए अब इसके जरीए जो इस पर force लग रहा इसको F प्रोडीट पीकविलीरयमं में जाएगा अगर मेलेगा किया अगर जोग हम यही चीज यहीचिज अगर हम इसके थो लिचन में तरहिंगे कंड़ीजन यहां पर हमने पॉजिटिव क्या होगा फिर वही चीज हो गई इसको क्या करे का विल करेंगा यह जाएगा F1, ये इसको भी क्या करेगा रिपेल करेगा, तो ये क्या हो गया F2 हो गया, तो इधर भी Equibularium नहीं हो गया, क्योंकि Force का Direction Same है, Equibularium नहीं होगा, समझ में आ रही है अगर Minus भी लेंगे आप तो देख सकते दिखे, Minus अगर लेंगे तो Minus में क्या होगा, ये दोनों Attract करेगा, तो इधर ये भी Minus और ये Plus और ये Minus तो Attract करेगा तो Force का Direction सेम डिरेक्शन में होगा सेम डिरेक्शन में Forces लग रहा है एक ही Direction की तरफ जा रहा है तो जिससे क्या होगा, कि Equibularium नहीं होगा अब ये दोनों तो पहला और तिसरा Reason खत्म तो ये दूसरा ये दूसरा ये दो चार्ज के बीच में तो दो चार्ज के बीच में अगर हम यहां पर रखते हैं इधर यहां पर रखा माल लिजिए Q, Positive Q को इसका कोई भी Nature हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा पलस हो यह माइनस हो, यहां पर यह इसको देखना है यह पॉजिटीव है, यह भी Positive है, दोनों सेम नेचर का चार्ज है अब देखें यहां पर यह क्या होगा पलस और पलस क्या करेगा, इसको रिपेल करेगा, तो यह इधर रिपेल होगा यह बन इसको माल लेते हैं, पहले से मान रहे है अब यह इस पे लगाएगा, तो यह कहां जाएगा इस सरफ जाएगा, तो यह क्या होगा अब forces का direction different है forces का direction क्या है, different है तो different है तो chances क्या बनेगा कि यह body equilibrium हो जाएगा एक दोनों force, net force जो है जीरो हो जाएगा यह बात समझ में आया, यह clear होगा गंसेट, तो यह इस से आप क्या सीखा कि जब charge का nature same होगा जब दो charges और fixed होगा तो charge का nature अगर same होगा तो तिसरा charge को कहां पर रखेंगे कि net force zero होगा तो तिसरा charge को रखने का जो जगा होगा, वो दोनों charges के बीच में होगा, between the charges जब charge का nature क्या होगा same होगा clear यह बात, यह बात समझ में आगया एक दम असान तरीके से किसी बे में कोई problem नहीं है यह ज़िस, ठीक है अब दिखे, इस पर हम लोग कुछ examples भी देख सकते हैं, कुछ questions भी बना सेखा, माल लीजिए इस charges का पोजिशन हमें निकालना तो बीच में रखेंगे तो पोजिशन अगर हमें निकालना, यह ही question को लेते हैं पोजिशन हमें निकालना कि उसका पोजिशन कहां पर होगा, तो यह हमने रख दिया अब क्या किया, यह दोनों के बीच का डिस्टेंस हमने L ले लिया, क्या लिया L, अब समझने वाला बात है दो charges है दोनों fixed है पलस Q है पलस Q है, के लिए रहे बाद दोनों fixed है दोनों के बीच का जो distance है, वो है L, L distance पर है अब हम कहांगे कि charges equilibrium position में होगा net force चला जाए, A zero हो जाएगा तो third charge को आप कहां पर रखेंगे अग्दम आसान तरीका, third charge को आप दोनों charge के बीच में रखेंगे क्योंकि nature same है तो आपने यहाँ पर तिसरे charge को रख लिया Q को, ठीक है यह Q को रख लिया अब जब यह position पर रखा आपने ठीक है तो पहले से अगर इस यहाँ पर आप X रख दें ठीक X रखा, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का distance X माना यह पहले charge से लेकर के यहाँ तक तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का distance क्या होगा simple सा है यहां से लेकर कि यहां तक डिस्टेंस L माइनस X हो जाएगा होगा ला कि एकसे लगा अब देखिए क्या होगा इस पर फोर्स निकालेंगे इस पर फोर्स निकलेगा F1 और इस पर फॉर्स निकलेगा F2 ठीक एफवन अगर हमनिकालर गै vive one किसके इसके जरीये लग रहा है है तो ओन हम जानते के Charges के रगख"- गार क्या है अमारा एक्सवार हो गया तोowan देखेंगे एफ नमारा क्या होगा यस चार्जिस के जरीये लग 2 बराबर हो जाएगा के Q into Q यह और यह charges हो गया दोनों का magnitude Q1 into Q2 by distance क्या है L minus X का स्का स्कार कुलम्स लागे इसाब से पॉर्म लागे इसाब से अब दोनों net force यहां पर 0 होगा तो F1 और F2 आपस में क्या होगा बराबर होगा दोनों का magnitude तो अब यहां पर हम रख देते के Q into Q by X स्कार के इंटु क्यू इंटु क्यू बाई L minus X का स्कार अब यह क्या होगा सारा वैलू कैंसल हो जाएगा सेम है दोनों तरफ कैंसल हो गया क्या बचा X स्कार बराबर L minus X का स्कार अब इंटु क्या आएगा इधर X हा जाएगा L minus X हो गया minus minus plus 2X हो जाएगा 2X बराबर हो गया L तो इसलिए X बराबर जो होगा वो होगा L by 2 मतलब चार्ज का जो पोजिशन होगा वो L by 2 पर होगा यानि बीच में होगा जब दो चार्ज का मैंगनेचुट सेम हो तो थर्ट चार्ज को एक बीच में रखेंगे L by 2 पर यह बात समझ में आगिया असान तरीके से easy way में ठेक अब आईए यानि कि if both charges of same nature then equilibrium will be in vitamin मतलब पीच में होगा अगर charges same होगा तो equilibrium कहां पर होगा बीच में होगा यह बात समझ में आगिया कुछ और examples दिखते हैं समझते हैं इसको एक दम आसान है जादा भारी नहीं है यह जिस देखिए कोश्चन समझिएगा जिसे यह दो charges है एक है plus Q है और एक plus 4 Q है दोनों का nature same है positive positive दोनों कैसा fixed है अब सवाल इसमें यह है कि third charge को कहां पर रखेंगे कि body क्या होगा equilibrium position होगा तो body equilibrium position होगा Church equilibrium हो जाए जाए net force क्या हो जाना चाहिए third charge हो जाना चाहिए जब net charges zero होगा तो कहां पर रखेंगे इसकी body को यह हम जानते कि यह दोनों के बीच में आएगा जब nature same होता है अब यहां पर क्या magnitude different है Q है और यहां plus 4Q है तो हमेशा याद रखिएगा ये बात कि जब जो magnitude जो body का magnitude ये सॉरी, charges का magnitude छोटा होगा charges उसके करीब में होगा ये बात याद रखना है क्योंकि forces हम निकाल लाएं तो force का balance बनना ज़रूरी है तो जिसका magnitude कम होगा उसके करीब में होगा charges अब देखिए ये कैसे ये होगा plus Q ये होगा plus 4Q charges का हम इसके 4Q के करीब में रखेंगे ये रख दिया Q को अब इसको plus minus का nature कुछ भी ले इसके को फर्क नहीं पड़ेगा अब यहां देखिए ये क्या होगा इसको यहां से यहां इसके बीच का distance L दिया हुआ distance याद रहना चाहिए यहां से यहां आपने क्या मान लिया X मान लिया तो यहां से यहां क्या होगा L minus X हो जाएगा अब इस पे लगाएंगे तो इसके जरीए इधर लगेगा इसको F1 मान लेंगे यह 1 F1 के जरीए इसको 2 मान लेंगे तो इधर क्या हो जाएगा F2 के जरीए के लिए F1 क्या होगा हमारा F1 मराबर हो जाएगा K into Q1 into Q by R क्या है X है distance दोनों चार्जेस के बीच का X है तो X स्कार हो गया F2 हमारा क्या होगा K into 4Q होगा अब बुलिए 4Q क्यों होगा यहां पर 4Q है मैंने चुट 4Q into क्या होगा multiply कर देते हैं into Q होगा और by क्या हो जाएगा distance क्या होगा L minus X का स्कार होगा clear यह बात अब देखें यहां पर क्या होगा इस बात को समझ यह कि net force 0 हो रहा तो F1 और F2 आपस में क्या होगा बराबर होगा तो F1 का वैलू आप क्या रखेंगे K Q into Q by X स्कार F2 का वैलू क्या लाए था K into 4Q into Q by L minus X का स्कार clear यह बात अब देखें यहां पर K से K cancel Q से Q cancel Q से Q cancel क्या बचा 4 4 या 1 by X स्कार 4 by L minus X का whole square इसको से multiply करेंगे इसको से multiply करेंगे 4X square बराबर L minus X का whole square square अठाएंगे root चलाएंगे इदर तो under root 4X square का value क्या होगा 2X हो जाएगा L minus X minus X को इदर बेज दिया 2X plus X बराबर L 3X बराबर L तो X बराबर क्या होगा L by 3 यानि जो distance होगा वो यहाँ पर जो X का value होगा वो L by 3 पर होगा क्लिए यह बात बात समझ में आगिया और अगर यहाँ पर X का value पुट करेंगे L by 3 तो 3L minus L 2L by 3 आएंगे इसके लिए आएगा यहाँ से यहाँ तक के distance इसके हमारा distance के निकल गिया L by 3 आएगे यह बात समझ में आगिया आगिया आपको असान तरीके से तो यह हुआ जब charges ने जब charge का nature कैसा होगा same होगा यह बात समझ में आगिया जब charge का nature क्या होगा same होगा अब आईए charge का nature अब हम different लेते हैं अलग लेते हैं दुसरा लेते है नेचर चार्ज का मतलब opposite nature का charge है इस question इसे में जी एक लिया हमने plus q और दुसरा लिया हमने minus 4 q एक positive और एक negative क्या होगा यह होगा यह स्टेंस दोनों के बिच का L होगा दोनों क्या है fixed है अब बताना यह चीज़ है कि यह third charge को कहां पर रखे कि charge equilibrium position में जाए तो अब यह बात आपको यह बात समझ में आना चाहिए कि हम ठमें third charge रखना तो दोनों के लोग बीच में होगा नहीं यह बात clear है क्यों नहीं होगा यह पहले हम लोग करके देख चुके है जब charge positive nature में था दोनों same nature का था तो इसके बीच में आज़ा था एक किबिलिरियम third charge होगा लेकिन अब charge अगर हम opposite nature का दो charge ले रहे हैं तो third charge को हम कहां पर रखेंगे कि किबिलिरियम position में जाए यह बात समझना असान है ज़्यादा भारी नहीं है यह होगा plus q और यह होगा नाए minus 4 q अब इसका तीन region हमने बताया था एक region तो एक यह होगा यह दुसरा होगा यह तिसरा होगा बीच में तो होगा नहीं होगा तो इसको तो हम भो करके भी देख लेते हैं कैसे नहीं होगा दिखे अगर हम ने ठड चार्ज को हम लगा यह दोनों की बीच में क्या होगा रिपल्सन यह उसको वकब तो एहां यहां इद लगा जरूब इसको वन satur यह बात समझ में आगे हैं बीच में नहीं होगा किलियर यह बात अब इधर रखते हैं ठर्ड रिजन में दिखते हैं जब हम तो क्या हुआ चार्ज को रखा यहां पर ठर्ड रिजन में तो कि परना समझें के लिए बता रहे हम यह लाइन में देना है फॉर्स को और ये पर लस और ये माइनस क्या होगा एट इरेक्शन तो इधर होगा एफ टू दोनों तरह तो सेम आ रहा रहा है तब रखेंगे तो कहां पर रखेंगे तो रख नृगा तरिका है कि इचार्ज का मेंगिच्जूट देखना चार्ज के मेंगच्जूट यहाँ-पी-प Зबाइग मेंगिच्जूट कहां पने कम हैं यह कं है यह जЗादा । यहां पर रखायेगा—— यहां पर नहीं रखायेगा इसका F1car पर इसका निकाले हम यहां पर, f1, f1 क्या आजाएगा, f1, k, q, into q, by, distance ले, अगर हम, ठेक, distance ले, यह क्या हो गया, l हो गया, यह l हुआ, यह l हुआ, यह l हुआ, यहां यहां से यहां क्या मानेंगे, x अगर मानते हैं, x, तो क्या होगा, l plus x स्कॉार हो जाएगा, यहां तक distance L plus F2 अगर हम ले F2 अगर हम ले F2 क्या होगा F2 इसके जरीए K 4Q into Q by X square सिर्फ X हो जाएगा अब देखिए इसमें मिला ये क्या हो रहा है इसमें forces जो है यहां देखिए denominator denominator यहां L plus 1 यहां X square यहां भी बढ़ रहा है यहां भी बढ़ रहा है यहां X square है यहां L plus X square है तो जब distance बढ़ता है तो force क्या होता है घटता है जब distance घटता है तो force क्या होता है बढ़ता है यह चिज़े opposite मामला हो रहा है उपर में देखिए तो यहां पर ये बालेंस नहीं बना पाएगा ज़िए की ज़यर होगा क्योंकि f1 से ले रहे ना यहां पर एक्स माना इसको यहां से ले करके यहां तक का डिस्टेंस x है तो क्या हो जाएगा f2 क्या हो जाएगा k4 q into q f2 f2 जो लग रहा है यहां पर चार्ज यह एक्स है यहां से ले यहां तक तो क्या हो जाएगा l plus x का all square अब देखिए यह बढ़ेगा यह बढ़रा डिस्टेंस यह घट रहा है अब यह क्या होगा यह बढ़रा यह घट रहा है इस तरीके से दोनों फोर्स क्या होगा करीब करीब बैलेंस हो जाएगा f1 f2 के बराबर हो जाएगा यहां पर तो f1 f2 के बराबर हो जाएगा यहां पर f1 f2 के बराबर कर दिया तो क्या होगे kq into q by x square k4 q into q by l plus x का whole square cancel हो जाएगा उपर में जो भी value है बचेगा kya cheese 1 by x square 4 by l plus x का square इसको multiply करेंगे हम तो 4 x square आएगा और l plus x का square आएगा तो यह आजाएगा 2 x और यह हो जाएगा l plus x यहां है तो x का value किसके बराबर हो जाएगा l के बराबर हो जाएगा मतलब कहां पर रखेंगे चार्ज को तो पहले चार्ज से वो जो डिस्टेंस L के बराबर आएगा करीब करीब तो इससे आप क्या समझें इससे बात ये समझें कि कोई जोरी नहीं कि पहला ही में ठड में भी पाया जा सकता हो नेचर पे अगर नेचर नेचर सेम होगा चार्ज का नेचर अगर होगा तो जो एकियूरियम undergrad होगा याद रखेगा echibl уверium जो होगा वो पीच में होगा इसको लिखना है कहां पर ऑगा स्मालर मैंगनिचूड जो होगा चार्ज का स्मालर मैंगनिचूड कि पास होगा पर एक पास होगा कि यह बाद फैले बॉइन दूसरा पॉइंट अगर जब nature बाहर में हो गा या तो पहला में हो सकता है या फिर तिसरा में हो सकता है region ये समझाने के लिए और कहां पर होगा smaller magnitude जो छोटा magnitude होगा उसके करीब में होगा उसके पास में होगा ठीक है यह point आप समझ में आगी आपको यह बात इस point को याद रखना यह सबसे important point है अब एक question हम लोग कुछ questions देखेंगे और questions को समझने की कोशिच भी करेंगे ठीक है अब जैसे माल लीजी एक question अगर हम simple से दें एक question है यह आप घर में बनाएंगे इस question को minus 9 Q है और यहाँ Q है ठीक और fix है अब बताएं आप यहाँ पर कि एक क्यूब ठट चार्ज को कहां पर रखेंगे किस रिजन में रखेंगे कहां पर रखेंगे कि एक्यूब लिरिय कि यह आपका है जी बताएं कि कहां पर रखना है हमें ठट में रखना है जी ठीक ठट में रखेंगे देखिए पहला में तो नहीं होगा बीच में तो नहीं होगा ठट में होगा क्योंकि smaller magnitude के पास होगा बाहर में होगा स्मॉलर magnitude के पास होगा ठट में होगा बाग इसका आइसर आप सॉलूशन करके निकाल जीगा घर प्या अब एक क्वेश्चन देखते हैं हम लोग देखिए अब लोग कोश्चन देखते हैं एक यह सी वरमा का कोश्चन है इसको समझते हैं हम लोग क्या गहरा है इस सवाल में लोग पार्टिकल से ए और बी हैविंग चार्जेस चार्जेस एट पांड़ एट पांड जिर इंट पे पार माइनिस 12196 यानि माइक्रो कोलँम है एक लोग होता है पाज जोर्पिक्सट वितसे सेप्रेशं ऑफ 25 सेंटी बिटर डूरी है वे टोने ऩि सदेख हैब कहां पर र 추천 को आप ऊन इस प्रियेन्स एक्प्यक्रेशों अभ॥ एक ट्ट उन्हीं करेंगको करेल गाएट इने एलेक्र चीज़ हम लोग जानते हैं असान तरीके से इजी वे में सबसे पहले हम इसका अगर सॉलुशन कर रहे हैं तो समझे इसको यह हुआ ए पार्टिकल और यह हुआ बी पार्टिकल करेंगे तो अभी हमने आपको पताया था कि आपको तीन रिजन बनाना है यह आगे बढ़ा दीजे और इसको भी थोड़ा सा आगे बढ़ा दीजे तो नेचर डिफरेंट है जब नेचर डिफरेंट होगा तो कहां पे रखेंगे हम जब नेचर डिफरेंट होता है तो हम बाहर में रखते हैं मतलब पहला या तिसरा में अब देखिया अब दुसरा तरीका क्या होगा ये तो पहला होगा कि बाहर होगा अब बाहर में कहां पर होगा जिसका मैंगनिचूड कम है उसके पास होगा 8 और 2 कौन सबसे जादा है magnitude में 8 है 2 कम है तो 2 के करीब में होगा मतलब जो charge होगा वो 2 के करीब में होगा यहाँ पर होगा Q इसको माल लिया यह C point माल लिया अब हम Q पर C पर force निकालेंगे A के जरीए तो A के जरीए जो force निकलेगा क्या होगा हमारा K into Q1 Q1 क्या दिया होगा 8 into 10 power minus 6 और into Q और by दोनों के बीच का distance जो था वो 20 cm है 20 cm को हम लोग के इतना लिखते है 20 into 10 power minus 2 meter यह बात समझ में आता है तो आगर हम cm में रहने दे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा हमारा 20 cm है दोनों के बीच का तो यह X माल लिया हमने तो क्या हो जाएगा 20 plus X 20 plus X का स्कॉर कर दिया अभी कोई चेंज करने का जूरत है नहीं अब B के निकालेंगी इस पे और इसके जरीए फर्स निकालेंगी तो इसके और इसके जरीए फर्स जो निकलेगा K into 2 into 10 पे power minus 6 माइनिस नहीं लेंगे माइनिस तो नेचर को बता रहा है माइनिस 2 माइनिचुड लिया और into Q और Y क्या हो गिया यहाँ यह दोनों का क्या हो जाएगा X स्कॉर हो जाएगा अब नेट फर्स क्या होता है दोनों बराबर होता है यहाँ फर्स A के जरीए और फर्स B के जरीए दोनों बराबर होगा तो दोनों को ले लेंगे K into 8 into 10 पे power minus 6 into Q और Y क्या हो जाएगा 20 plus X इसका क्या करेंगे whole square K into 2 into 10 पे power minus 6 into Q Y क्या होगा X square K से K cancel हो गिया 10 पे power minus 6 10 पे power minus cancel Q से Q cancel होगा 2 से 8 कितना बार में cancel होगा 4 बार में cancel होगा ठीक तो 4 इससे multiply करें कितना गिया 4 by 20 plus X whole square 1 by X square ठीक है यह चिस अब इसको इससे multiply करेंगे 4X square हो जाएगा 20 plus X इसका whole square square आएगे तो क्या आएगा 2X आएगा 20 plus X के लिए क्या हो जाएगा 20 cm यहाँ पर हम रखेंगे के लिए रहे हमारा questions तो यह बात आप समझ में आगे तो यह fixed charge था यह fixed charge के लिए question था यहाँ पर held fixed लिखा होगा है ना यहाँ पर लिखा होगा held fixed with a separation of fixed था charge अब अगर मान लीजिए charge fixed ना रहे charge free रहे तो क्या करेंगे अब समझना है आपको अच्छे तरीके से if both charges are not fixed fixed ना रहे तो कहां पर रखेंगा where should where should we place तारते जाएंगे where should we place a third charge show that so that system remains in equilibrium बताएब कहां पर रखेंगे तो fix ना रहे क्या रहे फिरी रहे fix नहीं रहेगा अब फिरी रहेगा तो इसमें step याद रखना बस और कुछ करना नहीं step याद रखे step 1 step 1 जानते हैं nature जब सेम होगा nature जब सेम होगा तो बीच में रखेंगे पस याद करते चलना है nature जब different होगा तो बाहर रखेंगे बाहर रखेंगे कहां पर रखेंगे ये पता है अना where we put third charge याद रखना where we put third charge clear तो यह हुआ step 1 में कहां पर हम third charge को रखेंगे दूसरा step 2 में आपको ये याद रखना है कि अगर आपको nature nature of third charge देखना है third charge का nature क्या है step 3 में आपको ये करना है net force निकालना है on third charge जो क्या होना चाहिए 0 होना चाहिए clear और step 4 में ये करना है आपको कि net on 1 or 2 is equal to 0 यानि आपको charge का magnitude निकालना है third charge का magnitude third charge का magnitude अगर आपको find करना है तो net force आप 1 पे या 2 पे निकालेंगे तो third charge का magnitude निकाल जाएगा clear nature of third charge net force on third charge third charge 0 देखना है हमें तो ये सारा चीज़ इस step का आप याद रखें और इस पर एक question समझें तो आपको समझ में आ जाएगा automatic clear बात चलिए question समझे समझना इसको उतार लिजिए point को उतार ले आप लोग कला है क्याओ थे अहां को अ हां जहिए आ जाए है आउज है पतार आप में को य्जर को दी ऑप दो दो स्क्राशी उत आप ऊच्ट को लिएुड आप प्लसक्यॉब अ आप अप दूसरा भी पालश्क्यॉड नों पॉस्रेटी खें और थेख दोनुटीब अश्या ने रीट हुँ चाजेस के सब फिरी शोगतों कहारा सवाल यह कि वेर शुड्ड सुड्र वेर शूड्ड हुआ सवाल यह शुड्ड बिब प्लेस कि छुड्ड भी प्लेसश च कै थासर तरफ चारज रोल्ड इसा आ इंबिंट और कि लिमें स लिमेन इनमा नेनम सननना के कि भिले एक इपलेरियम पोजिशन पोजिशन में रहे और सो फाइंड मैंने चूड इसमें एक दम आसान है अब देखिया हम यह इसको बना रहे है समझने वाली बात है चार्च क्यूं है और एक्यूं है जाँते के चार्च का जब नेचर संहा तो कहा रखेंगे बीच मेराखेंगे चार्च पो इंपalay डिया अब यहाँ हमें अब किसे現在 करेंगे तुमाने चार्च फ़र्स पलस लिए पलस कयो जब प defining लिए तो इसके जरीए फोर्स तो इधर भी लगेगा F1 और इसके जरीए फोर्स इधर लगेगा F2 यह बात तो हो गया तो हमें लगना कि अभी यह क्यूबिलियम हो जाएगा नहीं अब हमें एक चिस्क फाइंड करना अगर चार्ज का मैंगिचूड निकालना है तो नेट वन यह टू पर ज़ीन होना चाहिए तो इसके जरी जब इसके हम लिखेंगे फोर्स तो क्या होगा हमारा जैए कि इसके जरीए इसके लगाएंगे तो क्या होगा F2 तो चार्ज दोनों फोर्स का डिरेक्शन से में तो net हो रहा है 1 पे 0 नहीं हो रहा है इधर भी करके अगर देखेंगे तो वही मामला होगा तो पता चला चार्ज पॉजिटिव नहीं होगा तो अब चार्ज का नेचर कैसा होगा चार्ज का नेचर अब हम लेंगे जो वो नेचर हमारा होगा निगेटिव चार्ज का नेचर कैसा लेंगे निगेटिव लेंगे निगेटिव लिया अब निगेटिव से दिखिए क्या होगा कि इधर और इधर तो लगेगा ये बीच में तो आ जाएगा माली जी एफ वन ले लिया इसको एफ टू ले लिया के लिए वन पर निकालते हम पालस और माइनिस क्या होगा एक दूसरे को अटरेक्ट करेगा यह किया अटरेक्ट यह फॉर्स लगा इसके जरी इस पर इसके जरी इस पर क्या लगए रिपेल करेगा तो यह क्या हो रिपेल क जाएगा magnitude निकालने के लिए 1 पर या 2 पर भी हम करके देख सकते हैं तो चार्ज का नेचर के सा हो गया निगेटिव हो गया यह बात साबित हो गया समझ में है ना चार्ज पॉजिटिव या नेगेटिव यह किसे निकालते है यह चार्ज की नेचर से निकालते है और फफ़ यह चार्ज 4 पर हम नेटिव जेरो करके देखेंगे अगर नेटिव जेरो हो जाता है यह बात तो शमझ हो आगी एको चार्ज का नेचर तेमें तो चाय के नेचर उलगता ये यह फीर नेइनिस लगता और ढगतार इस के जरीए इस पर लगा तो यह इधर लगता औ सんな 0 आ जा रहा है क्लिए यह बात तो charge का नेचर निकल गया negative होगा अब charge कहाँ पे रखेंगे यह बात है charge कहाँ पे रखेंगे तो charge रखने के लिए दोनों के बीच का distance l दिया हुआ है वहाँ पे हम लिखा नहीं था l मान लिजिएगा Q हो गया Q हो गया Negative रखेंगे ठेक ये दोनों के बीच के Distance L दिया हुआ है इसको माल लेते हैं x तो ये क्या हो जागा L minus x धुरी हो जागा यहाँ से यहाँ तक तो x की लिए निकालने ए for x के लिए निकालने तो क्या करेंगे हम Force on थर्ड चारज निकालेंगे फोर्स उन prends जार्ड चार्ज है वसमें जूद निकालेंगे यह स्टो अभी इसका नुमर 30 नि चाहिए नेट ठट्ट चार्ज पर निकालेंगे त्ट चार्ज में नीट निकालने हम कि अधर लगेगा इधर लगेगा तो प्र एफट्टी कि लूर अफ आप लोाम बराबर एफट्ट्टू कि समय मा रहारा ना एक डिनेट चार्ज करके लिए नेट प्र wine नेट minus x का whole square यहां से यह distance यह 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 पूरा कैंसिल क्या आया x square बराबर l minus x का whole square इसको कर देंगे x बराबर l minus x minus minus plus 2x बराबर l तो x बराबर हो गया l by 2 क्लिए यह बात अब देखिए यह बात तो समझ में आ गया x निकालने के लिए यह तिसरा स्टेप हो गया हमारा अब चौता स्टेप में अगर हमें निकालना magnitude charge का magnitude क्या होगा इसका magnitude क्या होगा तो fourth step के लिए for magnitude के लिए किसी नपर हम net force क्या निकालेंगे चाहे इस पर या इस पर net force हमें निकालना है zero तो f net हमने निकाला किस पर one पर f net on first take f net on first is equal to zero लेना तो इस पर निकालने एक force होगा यहां पर f dash और दूसरा क्या होगा f double dash समझ में आ रहा है f dash जो निकलना हमारा वो क्या हो रहा है f dash is equal to f double dash तो f dash जो हमारा निकल रहा है f dash वो क्या हो रहा k q into q by यहां से यहां तक करें डिस्टेंस x निकाल चुके हैं हम x बराबर l by 2 यहां से यहां तक distance f dash जो निकल रहा plus minus iterate कर रहा है l by 2 का whole square यह हो गया बराबर f dash अब देखिए f double dash क्या है f double dash किसके जरी लग रहा है पहले बताया था यह इस पर force लगा रहा है क्या हो जाएगा हमारा k into q into q और by यहां से यहां तक करें डिस्टेंस क्या है l है l है यह हमारा तो l ले लिया l square हो गया clear यह बात यह और यह क्या हो है तो यहां क्यू लिया हमने इधर क्यू लिया और इदर यह इधर इधर q और क्यू एधर q और क्यू और capital क्यू लिया तप देखिए q से q cancel हो गया यहां क्या बचा q by l by 2 का हॉल square और यहां क्या आया q by l square clear क्या हुआ q l square is equal to q into l square by फोर तो L square L square से cancel Q बराबर हो गया small q के फॉर्थ फोर्थ खेसे कि लियर कि ए do हम यह थिस Q अबर 2-0 by 4 penser चार परकेंगे बीच में रखेंगे बीच में रखेंगे चार्च केसर फिर ऑब यह बता नहीं चार्च के नेचर लेंगे तो नेट-फोर्स-वन या टू पर करके देखेंगे नेट-वर्स-वन-च्विक्षू-ग। तो positive nature होगा अगर negative में net force 0 आ रहा है दोनों में तो negative में अगर 0 आ रहा है net force चाहिए इस पर 1 पर चाहिए 2 पर दोनों charge किसी पर भी तो negative हो nature होगा X निकालने के लिए हमें क्या करना third charge पर net force निकालना है X निकालने के लिए third charge पर net force निकालना है थट चार्जगा, किलियर ये बात, इस स्टेप को आप उतार लें, अब देखिए, इक्यूबिलीरियम जो होता है, अगर हम इक्यूबिलीरियम की बात करें, इस बात को आपको समझदा है, इक्यूबिलीरियम से रिलेटेड बात, यह आपको हमने ले, ठीक है, अब यह जो चीज़ है, एक बाडी को हमने रखा यहाँ पर, इस पॉइंट पर, ठीकूँड बॉय को रखा, अब इस पॉइंट से हमने बाडी को क्या किया, इधर किया, इस तरफ, इस तरफ भेजा हमने, उपर की तरफ गया तिक यहां पर net force अभी zero है उसको हमने दिस्प्लेइस किया यहां पर फिर से यह अपने equilibrium position पर अगर यह आ रहा है देखिए एक यह हमने दिस्प्लेइस किया X यह क्या हूँ फिर से इसी तरफ आने की कोशिक कर रहा है अपने के बिलियम पर तो जिसक ऐकी प्लीजिय ao Prince rapport यूसी ॉइंट पर आने की कोशिश कर रहा है तो उसतरिक उस तरह का जो के बली णोता है स्टेपल एक्यू बीरियम आद रहे का निक विलियर डिया किलिए बाद स्टेबल If you displace the body from equilibrium point and body try to return to the equilibrium point That type of equilibrium is called a stable equilibrium अब अगर body यहाँ पर रखे हम ठीक है body को यहाँ पर रखे हुए Body यहाँ पर है तो body को जब यहाँ पर displace किया तो बॉडी जब यहाँ पर डिस्प्लेस हुआ बॉडी जब यहाँ पर डिस्प्लेस किया हमने बॉडी को तो बॉडी अपने एक्विलिरियम पॉइंट पर नहीं आ रहा है दूर जा रहा है तो जब दूर जा रहा है यह एक्विलिरियम पॉइंट है यहाँ पर नेट फॉर् इसको displace किया तो ना यह दूर जा रहा है ना नस्दीक आ रहा है बोड़ी यहां पर आगया, displace हो गए यहां पर आगया तो ना दूर लिगनम जा रहा है तो जा रहा है ना नस्दीक आ रहा है तो यह इस equilibrium कहलाता है, neutral equilibrium समझ में आए बाद? तो यह point आप याद रखेगा, यानि if you displace a body from equilibrium point and body try to return to the equilibrium point, this type of equilibrium is called stable equilibrium, अगर आप displace कि डिये body को from equilibrium point, but body doesn't try to return to the equilibrium point, body नहीं आ रहा है, तो वो unstable हो जाएगा, और एक ऐसा point से जब body displace कर रहे हैं, तो ना दूर जा रहा है, ना दूर जा रहा है, ना एकदम दूर चला जा रहा ह तो वो neutral हो जाएगा, तो यह आपको हो गिया equilibrium of charges, इसको आप लोग इसका note सुतार ले, और SC Verma का numerical equilibrium charges पर है, आप बनाए, और SC engage वगरा का problem आप बना सकते हैं, और बाकी DPV जब कराया जाएगा, इंशाल्ला तो आपको बहु सारा questions बताया जाएगा, इसके बाद लेक्चर मे हम लोग पढ़ेंगे, सुपर पोजीशन प्रिंसिपल, एकिबिलिरियम पर और इस पर, कुलम्स ला का जो सुपर पोजीशन थियोरम है, सुपर पोजीशन जो प्रिंसिपल है, उसके बेस पर हम लोग निमरिकल पढ़ेंगे, आईटी मेंस, जी मेंस, और AIPMT वगरा, यान नेटवर्गर का कुश्चन हम लोग बनाएंगे, थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो, इस वीडियो को जहाजाद आप लोग पहलाएं, शेयर करें एक दुसरे को, और लाइक करें, कमेंट्स करें, थैंक यू फॉर वाचिंग इस वीडियो,